Ram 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 Ram.
जय गुरुदेव। आइए आज जानते हैं पुजारी भगवान सिंह की कहानी, जो कि राम सेतु जो हनुमान मंदिर है लखनऊ में, उनकी। तो क्या हुआ, कहते हैं कि जब भगवान सिंह जी बहुत छोटे थे, तकरीबन तेरह साल के, तो एक बार वो कैंची धाम के दर्शन गए अपने सारे बच्चों के साथ। तो उस भीड़ में से बाबा जी ने, नीम करोली बाबा जी ने इनकी तरफ इशारा करते हुए कहा कि ए बालक, इधर आ, चलेगा मेरे साथ? तो भगवान दास जी कहते हैं कि मैं तो बहुत ही डर गया, घबरा गया और पता नहीं कैसे, जो कि मैं अपनी माँ से कभी अलग भी नहीं रहता था, मैंने हाँ कर दी और बाबा जी जो है उनको लेके वृंदावन आश्रम आ गए। प्रातःकाल ये लोग वृंदावन आश्रम पहुँचे, फिर धीरे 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 जो है भगवान सिंह जी पुजारी का काम करने लगे। तो क्या हुआ कि एक मंदिर बनाया गया और उस मंदिर को जो है जयपुरिया जी ने बनाया और बहुत सुंदर करके भगवान जी को, मतलब नीम करोली बाबा जी को दे दिया वो मंदिर। तो नीम करोली बाबा जी ने भगवान सिंह को वहाँ का पुजारी घोषित कर दिया और भगवान सिंह जी तन्मयता के साथ वहाँ पुजारी वाला काम करने लगे। तभी एक दिन जयपुरिया जी अपने पूरे परिवार के साथ वहाँ आए और भगवान सिंह को पूजा करते हुए देख के क्रोधित होके चिल्लाने लगे कि ए बालक बाहर आ, इतना छोटा बच्चा और तू यहाँ क्या कर रहा है? तो भगवान सिंह जी ने कहा कि मैं तो पुजारी हूँ, पूजा कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा किसने रखा तेरे को पुजारी, तू तो ब्राह्मण भी नहीं है, तू तो ठाकुर है और तेरी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पुजारी बनने की, आता क्या है तुझे? तभी क्या हुआ कि बाबा जी जो है बहुत सारे लोगों के साथ अचानक वहाँ गाड़ी में आ गए और बहुत क्रोधित होके अंदर की तरफ आने लगे। तो भगवान सिंह जी कहते हैं कि मैं भी बहुत डर गया उनका क्रोध देख के, और आके बाबा जी जो है जयपुरिया जी पे बहुत क्रोधित हुए और बोला कि तू इतना घमंडी हो गया है, तूने एक मंदिर क्या बना के दे दिया है, तोड़ दे इस मंदिर को, कोई ज़रूरत नहीं है अगर तू इतना घमंडी है। तो जयपुरिया जी ने बोला कि देखो बाबा जी, ये बहुत छोटा बालक है और ठाकुर है ऊपर से, और मेरे हिसाब से तो इसको गीता पढ़नी भी नहीं आती। तो बाबा जी ने कहा बिल्कुल आती है इसे गीता पढ़नी। तो भगवान जी सिंह जी कहने लगे, हे भगवान, मुझे तो सच में गीता पढ़नी नहीं आती थी, मैं सिर्फ रामचरितमानस और हनुमान चालीसा पढ़ता था। तो बाबा जी ने बोला चल बालक सुना इनको गीता। और फट से जो है अपना करवट बदली, अपने तखत पे बैठ के और अपना कंबल जो है भगवान सिंह जी के ऊपर उड़ा दिया और अपना अंगूठा जो है उनके कंधे पे रख दिया शांति के साथ। तो भगवान सिंह जी बोलते हैं कि उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं है, बस मैं, मेरे को इतना होश था कि मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं कुछ तो कर रहा हूँ, लेकिन क्या कर रहा हूँ मुझे वो पता नहीं। और सब लोगों ने सुना कि वो बहुत ही अच्छा गीता का प्रवचन कर रहे थे।
कमाल की बात थी ना। तो जब इनको होश आया तो इन्होंने देखा कि सब लोग जो है बिल्कुल खुश हैं और जो जयपुरिया जी हैं वो भगवान सिंह जी से और नीम करोली बाबा से बहुत सारी माफ़ी मांगते हैं और रोने लगते हैं और कहते हैं कि मेरा घमंड आज नीचे आ गया है, मुझे माफ़ कर दीजिए और आज से यही हमारा पुजारी रहेगा। तो देखना चाहते हैं दोस्तों कि किस तरीके से मतलब एकदम ऐन मौके पे आके नीम करोली बाबा जी ने भगवान सिंह जी को सहारा दिया, उनको उस संकट से बचाया। और नीम करोली बाबा जी का यही कहना है कि तुम होते कौन हो किसी को भी अनपढ़ कहने वाले या उसकी जाति के बारे में कहने वाले। और उनका ये भी कहना है कि मीरा,तुलसीदास, कबीर, क्या ये सब कोई डिग्री लेके आए थे? ये सिर्फ एक सच्चे भक्त थे जो बहुत दिल के साथ पूजा पाठ करते थे और अच्छे अच्छे ग्रंथों को लोगों तक पहुंचाने का काम, अच्छी अच्छी वाणियाँ, अच्छे अच्छे विचार लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे। उनके पास कोई स्कूली शिक्षा नहीं थी, उनके पास कोई डिग्रियाँ, कागज़ की डिग्रियाँ नहीं थी। ऐसे ही साथ दिया उन्होंने भगवान सिंह जी का, पुजारी का। और उसके बाद आज तक भगवान सिंह जी पुजारी की तरह वहाँ काम करते हैं और अपना सारा जीवन जो है नीम करोली बाबा जी को समर्पित कर चुके हैं और उनका हमेशा हृदय से धन्यवाद करते हैं, क्योंकि ऐसी नीम करोली बाबा जी की कृपा सबको नहीं मिलती। बहुत ही आपको दिल का अच्छा होना होगा, दिल का सच्चा होना होगा। और मैंने कई बार अपनी कहानियों में बताया है कि बाबा जी दूर से ही देख के भक्त को पहचान लेते थे और उसे अपने पास बुला लेते थे। देखिए कैसे आराम से बैठे हुए हैं, आपकी तरफ निहार रहे हैं, अभी आपको प्रसाद भी देंगे। ये देखिए, ये आया उनके हाथों से दिया गया प्रसाद और ये है उनका आशीर्वाद, उनके चरणों का और उनके हस्त का। बोलिए जय गुरुदेव, जय नीम करोली बाबा जी। सब पे अपना आशीर्वाद बनाए रखें, सबके कष्टों को दूर करे प्रभु, सबका, सबके ऊपर अपना आशीर्वाद हमेशा हमेशा बनाए रखें। ये है बाबा जी की आरती हनुमान सेतु मंदिर के अंदर। ये हनुमान जी, दुर्गा माँ, मंदिर प्रांगण। फिलहाल विदा दीजिए। जय गुरुदेव, जय श्री राम।